फूलों वाली गमले की मिट्टी अगर इतनी सख्त रहती है या गमलों में ऐसे जंगली घास उगते हैं तो आपका पौधा कभी भी इस तरीके से फ्लावरिंग बिल्कुल भी नहीं कर सकती। तो hello friends, once again welcome back to my channel. तो Winter Season स्टार्ट है फ्रेंड्स, इस टाइम हमारा बगिया पूरा फूलों से भरा हुआ है। तो अगर आप भी चाहते हैं कुछ इस तरीके से फूल आपके गार्डन में भी खिले तो फ्रेंड्स इस छोटी सी वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। आज इस वीडियो में आपके साथ मैं कुछ कॉमन टिप्स शेयर करूंगी जिन्हें हमें विंटर गार्डन में ज़रूर करते रहना चाहिए। और एक ऐसा सस्ता Fertilizer शेयर करूंगी फ्रेंड्स जिसका यूज़ करने से हमारा जो विंटर गार्डन है हमेशा फूलों से भरा रहेगा। इस Fertilizer के यूज़ करने से फ्रेंड्स मेरे छोटे-छोटे पौधे में कली भी आ गई है और फूल भी खिल रहे हैं। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप वीडियो देखते देखते हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप इस तरीके से फूल चाहते हैं फ्रेंड्स तो फटाफट अभी एक काम कर लीजिए, आपके जितने भी विंटर के प्लांट्स हैं सबको एक जगह रख के ऐसे जंगली घास अगर उसमें हो रहे हैं या कोई भी घास हो रहे हैं अलग तरीके से तो उनको फटाफट आप गमले से उठा के फेंक दीजिए। ये घास इतने पावरफुल होते हैं फ्रेंड्स कि सॉइल से सारी एनर्जी यही घास ले लेता है और जो हमारे फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनको बिल्कुल भी एनर्जी नहीं मिलता है सॉइल से और हमारा पौधा वैसे के वैसा छोटा भी रहता है और कली बिल्कुल भी नहीं बनती है। ये देखिए सारे उठा के मैं फेंक रही हूँ और मेरे जितने भी गमले हैं ये सारे मैंने क्लीन करके रखा है। ये देख सकते हैं आप, एक भी घास नहीं है। सामने जो इतने फूल देख रहे हैं बस एक ये छुरी का कमाल है। छुरी या खुरपी आप ले सकते हैं फ्रेंड्स, कोई सा भी टूल्स ले सकते हैं। उससे आपके जो गमले हैं फ्रेंड्स उनकी मिट्टी को आप गुड़ाई कीजिए। ये मैंने दिखाने के लिए रखा है कि मैंने गुड़ाई नहीं किया, अदरवाइज़ मैं अपने जितने भी फूलों वाले पौधे हैं उनकी गुड़ाई में दो दिन बाद या तीन दिन बाद ज़रूर करती हूँ। गुड़ाई करने से बहुत बेनिफिट होता है फ्रेंड्स। एक तो हवा हमारी रूट्स तक पहुंचती है और जो हम खाद और पानी देते हैं वो भी हमारे रूट्स तक डायरेक्ट पहुंच जाती है। उससे हमारा जो पौधा है वो जल्दी जल्दी बड़ा भी होता है और हेल्दी भी रहते हैं और हमारा पौधा खुश होके फिर फूल भी देता है। तो देखिए गुड़ाई ऐसे अगर हम जब करते हैं फ्रेंड्स तो हमारी मिट्टी बहुत भुरभुरी होती है। ये देखिए मेरी सारी गमलों की मिट्टी कुछ इसी तरीके से है। तो आप फटाफट ऐसे फूल लेने के लिए और एक काम कीजिए, विंटर के जो पौधे होते हैं फ्रेंड्स उनमें थोड़ी सी पानी की मात्रा की ज़रूरत होती है नवंबर तक। दिसंबर से इनमें पानी देने की बहुत कम ज़रूरत होती है क्योंकि अभी दिन की जो धूप होती है वो बहुत तेज़ होती है। तो जो इम्पेशन है फ्रेंड्स है उनकी सॉइल कुछ इस तरीके से होना चाहिए। ये देखिए थोड़ी सी नमी आपको दिख रही होगी, लेकिन मिट्टी हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। और इधर की सॉइल आप देखिए, ये देखिए, ये जैसे अगर फूक मारूँगी तो धूल उड़ जाएगा। तो कम पानी देने से हमारा जो विंटर का पौधा आता है वो बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं करती है फ्रेंड्स, और ज़्यादा पानी देने से भी ख़राब हो जाती है। तभी मिट्टी का आइडिया मैंने आपको दिखा दिया। और एक बात ये देखिए, पत्तियाँ, ये जिसमें पानी अच्छी मात्रा में है उनकी पत्तियाँ खड़ी खड़ी है। ये देखिए सारी पत्तियाँ मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए ऐसी है इनकी मिट्टी जिसमें थोड़ी सी पानी है। ये देखिए खड़ा खड़ा सा है, सख्त लगता है हमें। और जिनमें पानी बिल्कुल भी नहीं है उनकी पत्तियाँ देखिए ऐसे नीचे झुकी हुई रहती है। इन तीन टिप्स को फॉलो करके आपका पौधा थोड़ी मात्रा में फूल देगा, लेकिन अधिक फूल लेने के लिए आपको Fertilizer का इस्तेमाल करना है। Fertilizer हम इसलिए देते हैं फ्रेंड्स कि हमारे पौधे को जितनी प्रोटीन की ज़रूरत होती है वो Fertilizer पूरा करता है। थोड़ा काम तो हम करते हैं बिना Fertilizer किए, उससे हमारा पौधा थोड़ा मात्रा में हमें फूल देता है, लेकिन पौधे को जितनी अधिक एनर्जी मिलती है हमारा पौधा उतना ही बड़ा होता है, उतना ही मोटा ताज़ा होके फिर हमें रिटर्न में फूल देता है। तो फूल देने के लिए फ्रेंड्स हमें थोड़ा सा काम करते रहना चाहिए। वो काम होता है हमारा Fertilizer देना। खाना जितना हमारे पौधे को मिलेगा हमारा पौधा उतना ही फूल हमें रिटर्न में देगा। तो ये जो Fertilizer है फ्रेंड्स ये है बोन मिल। बोन मिल हमें मार्केट में सस्ते प्राइस में मिल जाता है। बोन मिल से हमारा जो पौधा है उसकी ग्रोथ भी बहुत तेज़ी से होती है। और अगर आपके पौधे में फूल नहीं आ रहा है तो हमारा छोटा पौधा भी फूल देने के लिए एकदम रेडी हो जाता है और उसमें कलियाँ बनना शुरू हो जाता है। बोन मिल हड्डियों की चूरा का बना हुआ Fertilizer होता है। बोन मिल में फास्फोरस, मैग्नीशियम, पोटेशियम और कैल्शियम की बहुत अधिक मात्रा पाई जाती है, जिससे हमारा छोटा सा पौधा भी फूल देता है। फास्फोरस से फ्रेंड्स हमारी जो पौधे की ग्रोथ है वो बहुत तेज़ी से होती है, रूट्स बहुत जल्दी बड़े होते हैं और हमारे जो छोटा सा पौधा है उसमें फूल भी बनना शुरू कर देता है और हमारा फूल भी काफ़ी लंबे टाइम तक हमारे पौधे में लगा रहता है। और पोटेशियम से आपको पता है कि फूल बहुत अधिक मात्रा में आता है, इसीलिए बोन मिल का इस्तेमाल हमें करते रहना चाहिए। बोन मिल ज़्यादा महँगा भी नहीं है फ्रेंड्स, हम एक आधा लीटर का अगर एक पैकेट लेके आते हैं तो कम से कम एक महीने तक हम विंटर के जितने भी पौधे हैं उनमें कंटिन्यू इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे इसका इस्तेमाल हम महीने में एक बार कर सकते हैं और आपका पौधा कितना बड़ा है उस अकॉर्डिंग आप एक चम्मच या दो चम्मच इससे Fertilizer का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मेरा ये छोटे से पेंट के डब्बे में ये इम्पेशन को मैंने लगा रखा था लास्ट ईयर, तो इसमें फ्रेंड्स मैं ना गुड़ाई कर सकती हूँ ना ड्राई Fertilizer डाल सकती हूँ। सेम ये छः इंच के प्लास्टिक के पॉट में लगा हुआ ये पौधा है, इसमें भी गुड़ाई नहीं कर सकती हूँ ना मैं ऐसे Fertilizer डाल सकती हूँ। तो उसके लिए और एक आइडिया है फ्रेंड्स है ये लिक्विड फर्टिलाइज़र आप तैयार कर सकते हैं इसी बोन मील का, लेकिन इसे तुरंत हम नहीं डाल सकते। आप आधा लीटर का कोई भी सादा पानी ले लीजिए और उसमें आप तीन से चार चम्मच बोन मील को डालकर एक हफ्ते के लिए आप छायादार जगह पे आप रख सकते हैं। एक हफ्ते के बाद जब हम इस फर्टिलाइज़र को देखते हैं तो उसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। फिर हम डायरेक्ट इसी फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल हम अपने जितनी भी फूलों वाले पौधे हैं जिसमें हम गुड़ाई नहीं कर पाते उनमें हम कर सकते हैं। लास्ट में एक टिप्स शेयर करिए फ्रेंड्स, जितने भी Winter Season के प्लांट होते हैं उनमें शावर करके अगर आप पानी देते हैं तो दो बेनिफिट होता है। एक तो धूल भी बहुत ज़्यादा उड़ता है Winter Season में, तो धूल भी सारे धुल जाते हैं और जो हमारा प्लांट है उसमें जब हम पानी देते हैं तो वो डायरेक्ट ड्रेनेज होल से बाहर भी निकल जाता है। तो इन कुछ टिप्स को अगर आपने फॉलो किया तो आपका पौधा भी कुछ इस तरीके से फूल देगा और आपका गार्डन रंग बिरंगे फूलों से भरा रहेगा। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।